आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके आईकू फ़ोन में हॉटस्पॉट ऑन नहीं हो रहा है या फिर हॉटस्पॉट कनेक्ट नहीं हो रहा है तो अपने आईकू फ़ोन में हॉटस्पॉट प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए आईकू फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में नेटवर्क एंड इंटरनेट आएगा, इस पर क्लिक करिए। नीचे अभी डेटा सेवर आएगा, डेटा सेवर पे क्लिक करिए। ये ऑन आपका इनेबल है तो इसे ऑफ करिए, बंद करिए। ये बंद होने के बाद बैक आइए, ऊपर अब ये हॉटस्पॉट एंड टेथरिंग आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर अब ये वाईफाई हॉटस्पॉट आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब ये हॉटस्पॉट नेम आएगा, नेम पे क्लिक करिए। इस नेम को डिलीट करिए और अपने हॉटस्पॉट का एक नया नाम सेट करिए और ये ओके करिए। नीचे आइए, एपी बैंड आएगा 2.4, अगर आपका ये सेलेक्ट नहीं है तो ये 2.4 GHz select करिए। और अब ये सेटिंग्स अप्लाई होने के बाद बैक आइए, फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, नीचे ये सिस्टम पे क्लिक करिए। सिस्टम में रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करिए, reset wifi mobile and Bluetooth आएगा, इस पे क्लिक करिए। अब ये नीचे रीसेट सेटिंग पे क्लिक करिए। अब अपने फ़ोन का लॉक पासवर्ड एंटर करिए। तो ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है, बस नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट होती है। तो आप ये रीसेट सेटिंग पे क्लिक करिए। तो ये रीसेट सेटिंग्स होने के बाद बैक आइए। अब अपने फ़ोन को रीबूट करिए, बंद करके चालू करिए और अब चेक करिए आपके फ़ोन में हॉटस्पॉट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम एरर नहीं आ रही है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।